नमस्कार प्रिय दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan ki Jeet पर। प्रिय दर्शकों, आज की जो कहानी है वह बड़ी ही प्रेरणादायक और ज्ञानवर्धक कहानी है। यह कहानी एक बाज की है। इस कहानी में बाज ने पांच ज्ञानवर्धक बातें बताई हैं, जिसे जानकर आप किसी भी व्यक्ति पर आंखें बंद करके विश्वास नहीं करेंगे और अपने मित्र शत्रु में अंतर समझ पाओगे। क्योंकि दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है, चाहे भूखे रह जाना पर इन चार लोगों से कभी भी मदद की भीख मत मांगना। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस कहानी के माध्यम से कि हमें किन लोगों पर आंख बंद करके विश्वास नहीं करना चाहिए। दोस्तों, एक समय की बात है, किसी जंगल में तबाही आ गई और फिर बारिश के मौसम में भी एक बूंद पानी नहीं बरसा। जंगल में सूखा पड़ गया, सारे नदी नाले झरने तालाब लगभग सूखने लगे। जंगल में रहने वाले जानवरों के लिए, पशु पक्षियों के लिए खाने के लिए कुछ नहीं रह गया। जंगल के सभी जानवर, पशु पक्षी उस स्थान को छोड़कर किसी अन्य जंगल में जाने लगे। दोस्तों, इसी जंगल में बाज का जोड़ा रहता था। वह जोड़ा एक पेड़ की डाली पर बैठा हुआ था। उसे जोड़े में जो बाज की पत्नी थी, उसे बड़े ही तेज की भूख लगी थी, क्योंकि वह तीन दिनों से कुछ नहीं खाई थी और डाल पर बैठी बैठी इधर उधर देख रही थी, कहीं कुछ खाने को मिल जाए। तभी इस वृक्ष के नीचे एक लोमड़ी कुछ मांस का टुकड़ा मुंह में दवाई आ जाती है। बजानी देखा तो उसकी भूख तीव्र हो गई और लोमड़ी से कहा, बहिन मैं तीन दिनों से भूखी हूं, कृपया अगर आप हमें थोड़ा सा भोजन दे दें तो आपका बड़ा ही उपकार होगा, नहीं तो भूख से मेरे प्राण निकल जाएंगे। तभी लोमड़ी ने देखा बाजनी डाल पर बैठी है। तो लोमड़ी ने सोचा, इस मांस के टुकड़े से मेरा पेट नहीं भरेगा। दोस्तों, लोमड़ी तो चालाक होती है। लोमड़ी सोचती है, मैं इस बाजनी को किसी बहाने से अपने पास बुला लूंगी और मारकर खा जाऊंगी, जिससे मेरा पेट भी भर जाएगा। लोमड़ी ने सोचा और कहा, तुम घबराओ नहीं, मेरे पास आकर आराम से समाज से कुछ टुकड़ों को खा लो। दोस्तों, बजनी भी तैयार हो जाती है और वह जाने लगती है। बाज उसे रोकने को कहता है, तुम पागल हो, अरे यह हमारे दुश्मन हैं, अगर तुम उनके पास जाओगी तो तुम्हें मारकर खा जाएंगे। वह बजानी कहती है, नहीं मैं जाऊंगी जरूर, हमारे साथ कुछ नहीं करेगी। बाज फिर उसे समझाने लगता है, मेरी बात को समझो, तुम उसके पास मत जाओ, वह तुम्हें मारकर खा जाएगी। बजानी बाज की बात को नहीं समझती है। तो वह बाज कहता है, तुम ऐसे नहीं समझोगे, हम तुम्हें एक कथा सुनते हैं, उसके बाद तुम वहां पर जाना। दोस्तों, बजनी लोमड़ी के पास नहीं जाती और बाज की बात सुनने लगती है। बाज कहता है, बजनी एक जंगल में दो कबूतर और कबूतरी बरगद के ऊपर डाल पर रहते हैं। इस बरगद की खो में एक सर्प भी रहता था।
जब कबूतरी अंडा देती थी तो वह सर्प उसे अंडों को खो जाया करता था। जब कबूतर कबूतरी भोजन के लिए बाहर निकाला करते थे तो वह सर्प अपने खो से निकालकर बड़े आराम से अंडों को खा जाया करता था। कभी कभी अंडों से बच्चे निकल जाया करते थे तो वह सब बच्चों को भी खा जाया करता था। वह दोनों कबूतर और कबूतरी बड़े ही परेशान रहा करते थे। कबूतर के साथ ऐसा कई बार हो चुका था। कबूतर कबूतरी बैठे बैठे रो रहे थे। वहीं बरगद की डाल पर एक बगुला आकर बैठ जाता है और बगुला ने देखा वह दोनों कबूतर और कबूतरी रो रहे हैं। तो वह देखकर वह बगुला कबूतरी कबूतर से पूछता है, क्या हुआ भाई, इतना बिलाप क्यों कर रहे हो, क्यों रो रहे हो दोस्तों? कबूतरी ने अपनी सारी कहानी सुना डाली और कहती है, मेरे साथ ऐसा कई बार हुआ है। मैं जितनी बार अंडे देती हूं, जितनी बार मेरे बच्चे होते हैं, वह दुष्ट सर्प हमारी गैर मौजूदगी में सारे अंडों को खा जाता है। हम इस बात से बड़े परेशान हैं। हम कर भी क्या सकते हैं, वह सर्प इसी वृक्ष की खो में रहता है। हम असहाय हैं, हम उसे लड़ भी नहीं सकते। वह बहुत खतरनाक है, वह बहुत ही दुष्ट है। वह भी इस दुख भरी दास्तां सुनकर उस बगुले को रहा नहीं जाता है। वह बगुला कहता है, हमारे साथ चलिए, एक तालाब में बहुत सारी मछलियां हैं, उसमें से कुछ मछली पकड़ कर लेंगे। तब कबूतरी कहती है, मैं समझी नहीं। तब वह बगुला समझता है, जब दुश्मन भारी पड़ जाए, तब शत्रु शक्तिशाली और बड़ा हो जाए। अगर शत्रु बलवान और ताकतवर हो तो लड़कर नहीं मारा जा सकता, उसे दुश्मन को बुद्धिमानी से हारना चाहिए। कबूतर ने कहा, वह कैसे? तब बगुला समझता है, पास वाले तालाब से मछली पकड़कर लेंगे और थोड़ी दूर पर एक नेवले का बिल है और नेवले के बिल के दरवाजे पर वह मछलियां डाल देंगे और थोड़ी थोड़ी दूर पर मछलियों को डालते चले जाएंगे और अंत में सर्प खो पास अंतिम मछली छोड़ देंगे और नेवला जैसे ही निकलेगा मछलियों को खाते हुए यही तक आ जाएगा और वह सब कुछ देखते ही उस सर्प को देखते ही मार देगा। तुम्हारा दुश्मन खत्म हो जाएगा। दोस्तों, कबूतर कबूतरी बगुले की ऐसी बातें सुनकर उस पर भरोसा हो गया और वह बगुला के साथ चले जाते हैं और तालाब से मछलियों को पकड़कर लाते हैं। उन मछलियों को बगुले के कहे अनुसार थोड़े थोड़े दूरी पर रख देती हैं। यह सभी काम करने के बाद कबूतरी और बगुला एक पेड़ पर जा बैठ जाते हैं। बगुला कहता है, अब थोड़ी देर इंतजार करो, इसके बाद देखना क्या नजारा होता है। दोस्तों, थोड़ी देर बाद नेवला बाहर निकलता है तो अपने सामने मछली पड़ी हुई देखा है तो भगवान को धन्यवाद देने लगता है और कहने लगता है, प्रभु आज तो आप बड़े मेहरबान हैं, आज तो भोजन तो चलकर हमारे दरवाजे पर आ गया। मछली देखकर नेवला खुश हो जाता और खाने लगता है। फिर वह और आगे बढ़ता है, फिर मछलियों को खाता है। इसी तरह कम कम उसे मछली मिलती जाती है और वह खाता चला जाता है। इसी तरह खाते खाते वह नेवला उसे सांप के बिल के पास पहुंच गया। वहां भी मछली पड़ी थी।
उसे नेवले ने मछली खाई और फिर विचार करने लगा, आखिर कारण क्या है, मछली एक के बाद एक हमको मिलती जा रही है और हम खाते जा रहे हैं, खाते खाते हम यहां तक आ गए। लगता है ये किसी का घर है, किसी ने हमारे साथ कोई चाल तो नहीं चली है। जो भी हो चलो इंतजार करते हैं। वह नेवला दरवाजे पर बैठकर इंतजार करने लगा। दोस्तों, कुछ समय के बाद सर्प बाहर निकलता है तो नेवला यही समझता है कि यह सब इसकी चाल है, इस सब चाल में मुझे इस सांप ने फंसाया है। दोस्तों, यह तो आप जानते ही हैं, नेवला और सर्प की कट्टर दुश्मनी होती है। दोस्तों, सर्प नेवले को देखते ही नेवले की ओर भागने लगता है और उस लड़ाई में जीत जाता है। नेवला सर्प को मार देता है। यह देखकर वह कबूतरी बहुत खुश हो जाती है। कबूतरी उसे वृक्ष के डाल से आवाज लगती है, नेवला भाई, मैं आपका दिल से धन्यवाद करती हूं, क्योंकि आपकी वजह से मैं बहुत बड़े संकट से छुटकारा पाया है। इस दुष्ट सांप के मरने की वजह से मैं आज बहुत प्रसन्न हूं। जब नेवला ऊपर देखता है तो वह समझ गया, अच्छा, यह जाल तुम्हारा ही बिछाया हुआ था। कबूतरी अपनी सारी दास्तान नेवला को सुनाती है। उसके बाद नेवला कहता है, कबूतरी, क्या ऊपर से धन्यवाद देती हो, तुम यहां नीचे आकर धन्यवाद दो। दोस्तों, वह कबूतरी उड़ती है और नेवले के पास पहुंचकर बैठ जाती है, लेकिन नेवला उसे भी मार देता है और कबूतरी को मारकर खा जाता है। अब कबूतर सोचने लगता है, एक दुश्मन से है, नहीं बचे तब तक दूसरे दुश्मन के चुंगल में फंस गए। दोस्तों, कबूतर यही बात उस बगुले से कहता है, एक दुश्मन से बचे तो दूसरे दुश्मन के चंगुल में फंस गए और वह कबूतरी मारी जाती है। वह भूल गई, वह नेवला दुश्मन है, हमें छोड़ेगा नहीं। वह उस निवाले पर भरोसा कर लेती है। इसीलिए तुम भी लोमड़ी के पास मत जाओ, वो लोग हमारे दुश्मन हैं, यह जरूर तुमको मार देगी और मारकर खा जाएगी। किसी तरीके से इन चारों लोगों से कभी मदद की भी मत मांगना। दोस्तों, तब कबूतर ने पूछा, वह कौन से चार लोग हैं? तो बाज कहता है, दुश्मन से कभी मदद की भी मत मांगना। अगर आप अपने दुश्मन से मदद मांगोगे तो वह आपकी मदद नहीं करेगा, वह कभी भी आपका फायदा नहीं देख सकता, वह आपको नुकसान पहुंचाएगा, आपको मार भी सकता है। इसीलिए कभी भी अपने दुश्मन से मदद की भी मत मांगना। और दूसरा है अभिमानी घमंडी लोग, क्योंकि आप कभी घमंडी के पास जाएंगे तो वह घमंड में आकर आपका अपमान करेगा, आपकी मदद नहीं करेगा, आपको लज्जित कर देगा। इसके पास भी कभी मदद मांगने मत जाना, क्योंकि वह देगा कुछ नहीं, साथ ही आपका अपमान कर देगा। तीसरा, कपट्टी लोगों के पास भी कभी मदद मांगने मत जाना, क्योंकि कपट्टी लोग जो होते हैं कपट भरे शब्द जरूर बोलेंगे और अपने कपट्टी बातों में फंसा लेंगे। चौथ है, एक नशे वाले व्यक्ति से कभी मदद मत मांगना। दोस्तों, कहानी कैसी लगी लाइक और कमेंट जरूर करिए। तब तक के लिए तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।